किसी भी अध्यात्मिक जर्णी की शुरुवात हमेशा सद्गुरु के जाप से नाम से होती है। गुरु की कृपा के बिना अध्यात्म की इस ताले को खोलना लगबग असंबव जैसा है। कुछ लोग गुरु की महिमा गाते हैं, संद जन जब गुरु की महिमा गाते हैं, तो गुरु की महिमा में सारे संसार को एक तरफ रख देते हैं। राम तज्यू पर गुरु न विसारूं, गुरु के सम हरी को न निहारूं, हरी ने पांच चोर दिये साथा, गुरु ने लई, छुटाए अना था, परमातमा ने तो पांच चोरों के चंगुल में डाला, लेकिन गुरु की कृपा ने हमें छुडा लिया, हमें सब तरह के बंदन करते हैं, नमशकार करते हैं, राइट, क्रिपया जादा, इसलिए मूव कर जाएं, जो लोग, जो जो जा सकते हैं, वहां मूव कर जाएं, यूट्यूब पर मूव कर जाएं, नीचे लिंक दिया हुआ है, तो यहां हम बात समझना चाहरे हैं, क्योंकि बहुत से बंदन में spiritual progress हो रही है, यहां पर इसके बारे में छोड़ा हम विस्तार से कोशिश करते हैं, बजानने के लिए, तो, अध्यात्मिक प्रगति करने के लिए जो symptom होते हैं, जो लक्षन होते हैं, उनके बारे में विस्तार से जानने का प्रियास करते हैं, क्या होते हैं ये लक्षन, कैसे पता चलता है कि आप तरक्की कर रहे हो अध्यात्म में तो इसके लिए जो पहला इसमें पॉइंट है पहली चीज़ जो होती है अब आप जीवन से लड़ना बंद कर देते हो जीवन से लड़ना बंद कर देते हो अब वो जो लड़ाई है अब वो अपने आप से रह गई है प्रकृति को स्विकार कर लिया है जीवन में जो होने वाली चीजें हैं जीवन के नियम समझ में आ गए हैं प्रकृति से समझ में आ गया है वरना पहले क्या होता था एक आम इनसान का और अध्यात्मिक वेक्ति के अंदर फरक क्या है अध्यात्मिक वेक्ति जो है, वो हमेशा gratitude में जीता है, और जो संसारी है, वो हमेशा शिकायत में जीता है, यह सबसे बड़ा फरक है, सबसे मेज़र, हे प्रभू तुने ऐसा क्यों नहीं किया, हे प्रभू तुने वैसा क्यों नहीं किया, जैसे प्रभू जो है, वो आपके स हमारी गुलाम नहीं हैं उनके अपने रूल्स हैं एक विक्ति खड़ाओ के मोदी जी को गालियं देता फिरे कि अपने अपने आपको समझें कि मैंने क्या किया कि कभी अपने हरकते नहीं देखी और दो सिधा सरकार को दिये चले जा रहे हैं तुमने आज तक क्या किया कोई पूछा जाये तो तुमने देश के लिए क्या किया किया जो तुम देश की सरकार को गली दे रहे हो यह सवाल अपने आप से पैदा होता है तुमने परमात्मा के लिए क्या किया तुमने प् हुकम दो को मैं अभी बजा लओगा, गुलाम जो हूँ तुमारा, फरमातमा गुलाम नहीं है, शेहिंशा है वो, उसके पास समस्त, वो सारे खजाने, वो सारा खेल ये चलाया, उसी का ही चल रहा है, हम जाने ना जाने, हमारे जैसे कई, हमारे जैसे कई, उसके सामने ऐसे खड़े हैं, असंख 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 अब्रमांड उसकी एक फुर्ने मातर से ऐसे पैदा हो जाते हैं, और असंख असंख अब्रमांड मिट जाते हैं, उसको पता भी नहीं चलता, तो जरा समझना, कितना विराट अस्तित्व है, कितना विराट अस्तित्व है, किसी संसार में कहते हैं कि वारधारन देने के लिए किसी ने का कि कोई बड़ा फेमस इंसान हो गुजरा कोई बड़ा संसार में बड़ा फेमस इंसान था कोई सला हो गया प्रत्मा के प्रमात्मा पर माइस सा हम नहीं आ जे अड resist Catch कश्मसाब छोंड थान वन चीजग वह तो हो कि गृइवां की ट्रू आत방 जैने हैं टूंग हुआह एटने इतने वृ। पढ़े, ऐसा किया, वैसा किया, इतने तुमारे जाब किये, भगवान ने का, पहले तु किये बता, तु आया कहां से है, तो उसने का कि मैं, पृत्वी लोग का, फलाने फलानी जगा पर पैदा हुआ इतना महान, महान ऐसा, अचा कौन सा पृत्वी लोग, भगवान पूछते हैं, चा कौन से वाला पृत्वी लोग, कौन सा मतलब क्या, हमारी रिज़ों में तो एकी पृत्वी लोग पता है, वो जो सूरत की तैरों सिर्फ चक्र लगाती है वो वाली प्रित्वी अच्छा हाँ उसकी गैलेक्सी कौन सी है कौन से आकाश गंगा में है वो आचा आकाश गंगा यह वाली ऐसी ऐसी कितनी आकाश गंगा हैं पता है आपको और एक एक आकाश गंगा में ऐसे कितने करोड़ों पूर्धियों के आप जाने कितने एक पृतवी इस पृत्वी के ऊपर भी शाड़े आठ सो करोड़ लोग है उस में से तुम को उन्हुन हो बैई फर्मात्मही साथ पिता तुमसकरिसे कुसी नहीं जा सॉपृत्वी जाक कोुछ Está तॉआज मुद्यों निकालते मज़ाग समझार रखा गया उसकी विवस्ता में गलते हैं निका रहे तुने ये नहीं किया और तुने वो नहीं किया परमात्मत तुने चिठ्धे खोलने लगे न तुमारी साथ वीडियो का ही साब किता वैजल आगे सामने घड़ा कर दे तुमने समझ क्या रख्या है परिमात्मा को कबीर साथ फिर्माते है लोगन राम खिलोना जाना लोगने भगवान को खिलोना समझ रख्या है तो मजाग बना रख्या है प्यार से है इतनी महान हस्ती से मिलते नाम भी रिस्पेक्ट के साथ लिया करो कौन हस्ती है वो पता है ए प्रभू तुने ऐसा क्यों किया जिस राम का नाम लेने मात्र से जितना बड़ा मानो गए यह वड़ उुचा होई जो कोई तीस उुचे को जाने सोई जितना उुचा तू होगा उतने उुचे को इतनी उकाद तेरी होगी तभी तो जान पाएगा उस उचे को एवड उचा होए जो कोई उस उचे को जाने सोई अब वो तो उनको पता है ना जो उस उस फील्ड के लोग है उनको पता रगता है परमात्मा क्या आस्ति है या चोटे मोटे देवी देवताओं को रिजाने में लोगों की जिन्रियां गरबाद हो जाती है, चोटे मोटे देवी देवताओं उसे चोटे मोटे सिद्धियां पाने में, चोटे मोटे सिद्धियां पाने में ऐसे अनंत, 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 अनंत देवी देवताओं उसके साम शिकायते कर रहे हो उसकी विवस्ता में शिकायत निकाल रहे हो जो शिकायत कर रहा है सब कुछ समझते हुए भी जो शिकायत में जी रहा है इसका मतलब उसे अभी अध्यात्म का ए भी नहीं आया अभी भी अगर वो शिकायत कर रहा है तो तो सबसे पहली चीज समर्पन भाव जिस से ही तुम समझ में आता है ना कि वो क्या है और तुम क्या हो तुम्हारे जैसी अर्बों खर्बों पता नहीं कितनी प्रिश्मिया चला रहा है वो उसके नाम मातर से चल रही है गूम रही है पूरी अर्थ विवस्था गूम रही है एक ब्रमांड, अनन्त ब्रमांड, ब्रमांडों की बात करते हैं, ब्रमांड एक भी नहीं, अनन्त ब्रमांड, ऐसी विवस्था चला रहा है वो, कितना स्मार्ट होगा, कितना स्मार्ट होगा, तो उसको जरा, उस महान उर्जा को, जब कोई पहला इंसान, पहली बार जिसको अध्यात्म की समझ आती है न, वो पहले तो उसके आगे नत्मस्तक हो जाते है प्रभू कैसे हो आप, कैसा दिव रूप है आपका, कैसा अनंत अनंत ब्रहमांडों में फैला हुआ ये विराठ रूप, जब अरजुन को भी बास समझ में नहीं आई थी न, अरजुन भी ऐसी प खवाण ये अपना विराठ रूप दिखाया और फिर अरजुन की इतना था? के सैभगवान का जो अंगूठा था, चर्नो का अंगूठा था, उच्चर्नों की अंगूठे का जो उच्चाई है न, जितनी उससे भी छोटा आरजुन, इतना सा आरजुन और इतना विराठ प्रभू, तो देखते हैं तो बस, नेती नेती जहीं वेद निरूपा, निजानन्द निरूपाधी अनूपा, शंबु विरंच विश्न भगवाना, ओप जेहु जासु अंशते नाना, अनन्त नेती न नेती जहीं वेद निरूपा, वेद जिसे नेती नेती कहकर हार जाते हैं, तो महान तम वो जो सुप्रीम पावर है, उसके सामने तो क्या उकात गिना रहे हो, किसके उकात गिना रहे हो, जो पहला सिंटम है अध्यात्मिक जागरती का, अब आप लड़ना बन कर देते हो, ए तिरी अनंत कृपा है, अनंत, अनंत कृपा है, लड़ाई खतम, लड़ाई सरफ वो कर रहा है, जिससे अभी स्विवस्था का समय में नी आया, अभी पर जैको, जैसे हमारे आपर कोमन बात है, मैंने बोला ना, मोदी को लोग ऐसे गाली देर, आपको पता है वो कोन हस्ती ह मतब वहां तक पहुंचके तुम्हारे, मतब उनके नाम लेने से पहले तुम्हे पहले सोचना चाहिए, तुम्हारी अखात क्या उनके सामने, मैं की परिटिकल मॉटिफ से नी कह रहा हूँ, लेकि देश के परधान मंत्री की जो गरिमा होनी चीए, वो तो पता होना नहीं थी, not this, not this, पहले महिमा गाती हैं पहले वेद, महिमा गाती हैं परिमात्मा की, तो नहीं, जितना मैंने का यह बहुत थोड़ा है, माफी चाहता हूँ, मैं बयान नहीं कर सकता, not this, not this, इतना भी नहीं, इतना भी नहीं, इतना भी नहीं, इतना भी नहीं, इतना भी न A for Apple, B for Boys को पढ़ना भी नहीं आता भी और बात करता है वो इतने महां टीचर की जो PhD के टीचर हैं और परमात्मा के साथ कुछ कमपेरजन हो तब तो बात है तो यह सो बात कहने की है इतनी सी वरना पता नहीं हमारी जैसे कितने टटकून जी है उनके सामने ऐसे गूम रहे होते उकात क्या जिसको अपनी चुद्रता समझ आ जाती है ना चुद्रता समझ में आती है और मज़े की बात है जिसको ही अपनी चुटापन समझ में आता है उतना बड़ा हो जाता है यह बड़े मज़े की बात है जैसे उसको अपना चुटापन समझ में आता है उतने बड़ा ह गयाता है क्योंकि वो लीन हो जाता है अपनी हस्ती को मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबाच जाए अब हस्ती मिटा देता है वो कहता है मेरी उकात क्या इस विराठ हस्तित्रों के सामने मैं लडूँगा क्या मेरी उकात क्या मैं समर्पन करता हूं समर्पन करता क्या और करेगा क्या बता क्या करेगा लड़ेगा समर्पन हो जाएगा जैसे उसकी विराट महिमा को जानते हो ना समर्पन हो जाता है करते क्या हैं किसी के उकात है समर्पन करने के लिए फिर भी हम कह देते हैं एक भक्त का हिर्दक कह देता है कि मैं समर्पी तो चलता है चलता है इतनी बात समझ में आती है मैं समर्पन करता हूँ कर ले चल दी कर ले जहादा चारेगा नहीं तो लड़ता ही रह जाएगा जो बस यही फरक है भक्त में और अभक्त में भक्त मतलब जो connected है always connected है वो अभक्त वो भक्त जो always connected है जो connected नहीं है व विभत वो जुदा है उससे अलग है वो कहता है तू अलग और मैं अलग और जो सेम है वो कहता है जो तू है वही मैं हूँ ये बात समझ में आ जाती है उसको तो कहता है जो तू है वही मैं हूँ मैं तूसे अलग कहा है बस ये बात पहला सिंटम है ये परमात्मा से कनेक्ट हो का ऐसे ही जीवन के दर्द को बड़े प्यार से स्विकार करना सीख जाते हैं जीवन के दर्द को बड़े प्यार से स्विकार कर रहे हैं जब मेरी हरकते हैं मैंने ही सब किया है तो दोश किसी को क्या देना अपने आपको ही दोश दे रहे हैं तो फिर लड़ना किस बाद से लड़ना तो तब हो जब वो कोई अलग हो और हम कुछ अलग हो लड़ा एक किस से वो लिया है हम सरकार को जुका देंगे कौन जुका देगा किसको जुका दोगे यह कोई आम संसारी सरकार नहीं है सची सरकार है, सारे Bhramand के कुल नायक हैं वो क्या किसको जुका दोगे तुम समक्षन सीकh लो, कितना लड़ोगे कितना लड़ोगे आ आज नहीं तो कल, कल नहीं तो पर सो ऌहें से मिट जा ओओगे पता भे नहीं होगा कौन बूंद वो जो जो मैं उधारण दे रहा था ना उस वेक्टी की बात जो है ना जब परमात्मा के सामने उसने कहा कि आप आप जानते नहीं मैंने इतने सारे पुन्ने धनम किये मैंने तो एतना दानवान किया और फलाना निमका पता नहीं मैंने क्या कुछ पुर्बान कर अपना तुम अपना कोई तीर बटा दो राम बिर सिंग कलो नहीं बताओगे क्या जहां पर तुम अभी रहते हो यह पता होगे पता है उसको तुम्हारा पता क्या है उसके सामने जिस ठाकुर्षियों नाही चारा ताको कीजे सद्धनमशकारा गुनाक्साती प्रेणा देत ले जब जल्दी समझ आए उतनी जल्दी समझ ले के अध्यात्मिक जागरती यह बात समझ में आ रही है यह लड़ना बंद हो गया दर्ढ़ए है ऐसे ही मर में परमात्मा की याद बनी रहे लगातार, तब समझ ले, सिमरन चलता रहे, तो समझ ले कि तुने बात को समझ लिया है, प्याख से लगातार, स्वांस, स्वांस, सिमरो, गोविंद, मन अंतर की उत्रे चिंद, जितना परमात्मा को तुम मानोगे ना, जितना विरा और उचे, और उचे, और उचे, और उचे, और उचे, और उत्रे उत्रे से मर्पित होते जाओंगे, इसलिए, इसलिए गुर्णानक साब जी जैसी महान हस्ती हैं, जब परमात्मा के आगे प्राशना करते हैं, कहते हरीके जन, सत्गुरु, सत्पुरुका, हों विने करों प्रफ्रक नीजानना चाहिए, वही है, हरीके जन, सत गुरु, सत पुरुखा, हों विने करों गुरुपास, वो सत पुरुष ही है, परमात्मा ही है, मैं एसे गुरु के आखे विनती करता हूं, कहते हम कीरे किरम, सत गुरु शर्नाई, हम कीडे हैं, तुछुद, नादान हे, यह प्रभूम के लिए शरण में हैं जिरा अपनी किरपा दिश्टिक करके नाम का दान दे दे, करदया नाम परगास, हम कीडे किरम सतगुर शरणाई, जो जब ये जान लेता है ना अपनी उकात क्या है, अपने एक तच्च सा कीडा है, इतनी ही उकात है, इसलिए चुक जा, मिट जा, और मजे की बात है कि जैसे मिटता है, तो पाता है कि तो प्रभातमाई है, मिटा दे अपनी हस्ती को, अगर कुछ मर्तबा चाहे, मिटा दे अपनी हस्ती को, अगर कुछ मर्तबा कुछ बनना चा कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार, दाना मतलब बीज, खाक मतलब मिटी, बीज मिटी में मिलकर गुले गुलजार होता है, विराठ विरिक्ष बन जाता है, वो मिट जाता है, बेटर है मिट जा, बेटर है मिट जा, फालती में लड़ मत, परमात्मा को याद कर, और इस भाव के साथ डुबके लगा, उसको कहे कि जो तेरा रूप है, वही मेरा रूप है, मैं तुस्से अलग कहा, जो तेरी हस्ती, मैं तेरे अदर मिट जाऊं तो जादा अच्छा है, वो अपने आपको फिर अलग नहीं गिंता, वो उसी के तरफ देखता रहता है, उत्ते बैठत सोते जागते, परमात्मा के वो हिर्दे से बिसरता नहीं है फिर, याद रहती है आपको, याद रहती है, मेरे गुरुदेव फरमाते हैं, जिसको याद है, वो आबाद है, आबाद है, हमेशा, वो जब जब उसका इसका दिल शुक, उसका दिल परेशान होता है, वो कि वल, वो सुखी हो, वो दुखी हो, वो आनंद में हो, वो स्वांस भी ले रहा हो, तू भी वो परमात्मा को याद करता है, हर स्वांस में वो उसी की याद बना के रखता है, जब इस प्रकार से दिल में प्यार बस जाता है परमात्मा के साथ, तो फिर उसके बाद फिर गैप फील होता है फिर वो लगातार उसी के प्रेम में लीन रहता है फिर वो जानता है कि उसके से और किस से बात करूं इस अंसार की तुछ बाते फिर गिंती में नहीं आती तो ऐसी बात जब अपने दिल में बनी रहती है और परमात्मा की याद बनी रहती है अब उसके साथ और क्या घ हो गा परमात्मात्रों को भृत-बुविष्य वरत्मार सब पता है उसे तो उसे क्या नहीं पता है की जो सूचता है ़ो हो जाता हर रैं़ कि ये इस्फिएयों की जो भास सुना और त्सका मतलब होता कुन सुचा हो जा और फाइकुन हो गया जो उसने सोचा जब ये स्रिष्टी बनाई तो उसने कहा बन जा हो गया हो जा उसने कहा हो जा उन और हो गया फाइकुन हो गया मतलब जैसे उसने सोचा तो वो बन गी स्रिष्टी उसकी एक सोच मातर से इतनी विराट सिष्टी घड़ी हो गई है कहते हैं उसकी पलकें उठी तो सिष्टी बनी पलकें जुकी तो सब वीलीन हो जाने वाला इतनी विराट प्रभू के आगे तुम क्या लड़ोगे पैटर है जिस ठाकूर से नाही चारा ताको कीजे सद नमशकार है उसको नमशकार ही किया जाए समर्पित हुआ जाए उसके नियमों के आगे समर्पित हुआ जाए तिनमें प्यार पैदा होता है बात समझ में आ रही है यूट्यूब वालों को भी समझ में आ रही है यूटीप वालों को भी शमज में आ रही है पर मात्मा के प्रती प्रती पयार समझ में आ रहा है क्या होता है समझ दीजे समझ दीजे समझ दीजे रहा वीडियो को लाइक करदें जरह अच्छा लग रहा हो तो connect हो जाएं बाकी लोगों को तक बात को पहुंचने में मदद मिलती है और यहां पर भी जो लोग होना चाहें यूट्यूब पे मूव हो जाएं फटा इजी हो जाती है बात तो आप ठोड़ी सी रोनग मेला वहां भी लगा रहे थोड़े यहां भी लगा रहे हैं पर वापीस फिर हम प्यूंट बचे सीग्रेट बता करें अब लो यहां पर पर युशला जाते हैं और वह सब सब्सक्राइंस क्वपल दर्थ कि इसे होने वाला, शानत हो जायें पता रहे है चुप हो जाएं, शुकर मनाएं परमात्मा का पता लग रहा है और वहीं पर बात को वहीं शांती से निप्टा दें, बहुत ज़्यदा उसके पीछे पढ़ने की जरूरत नहीं है, अच्छा मुझे ये दिखा, बता उसका क्या मत्दब है, ऐसा दिखा, बता उसका क्या मत्द हैं, ड्रीम इंटरपेटिशन और ऐसा और वैसा पता नहीं क्या-क्या, वो सब चलता रहता है, ये समझो कि आप कनेक्ट हो रहे हो परमात्मा से, बने अलग-अलग वीडियो में अलग-लग तरह का ग्यान देने की कोशिश करिए, ता कि समझ आ जाएगी चलो, आप यह नोल विजन दिखा रहा है, देखते रहो, लेकिन यह याद रखना, किसी भी तरह की विजन के पीचे भागने के बजाए, विजन देने वाले को पकड़ लेना, तब यह नहीं, ओ, कल वो टैनल सी, लाइट दिखी थी, लोग उसके पीचे फिर पागल हो जाते हैं, वो लाइट लोग दवारत हो नहीं दिखी, पताओ मेरे को लाइट कैसे दिखे गी, अरे बाबा लाइट दिखे के नहीं दिखे, इम्पोर्टेंट कैसे है, दात प्यारी, विस्रया दातार, गुरुनानक साभी फरमाते हैं, दात के पीचे भागते हो, तुम दातार को बूल जाते हो, जाद अच्छी लगती है परमात्मा ने थोड़ा सुख क्या दे दिया पीछ पढ़ने की जरूरत नहीं है तुम उस परमात्मा क्या पीछे पढ़े रहना यह लाइटे फाइटे तो तुम्हारे आज पास गूंती रहेंगी एक दिन तुम खुद प्रकाशवान हो जाओगे ए नहीं नहीं चोटा सा मंत्री तो है आपकी मरजी आप उसको छोटा सा बोलो कहो तो चोटा सा है और कहो तो पुरा ब्रमांड उसमें समया राइट तो समझ ले ना इस बैत को कि परमात्मा के साथ लोग लोग परमात्मा को यथार्थ रूप में नहीं जानते ना सच के वठो अंदर से, यथारत रूक में सम्झो कौन है वो, कौन विराठ हस्ती है वो, तुमारी सोच से परे है वो, इसलिए जो समाधी में प्रवेश करते हैं, समाधी में प्रवेश करते हैं, समाधी मतलब क्या? ये कैसी वस्ता, ध्यान के अदर एक ऐसी वस्ता, जब टाइमलेस्स ने Faith туда फाती है, अब टाइंग भी पृटा रहती है, अफ क्या हो क्या गया, समय नहीं, और डिस्टेंस नहीं, पता नहीं लगता आप ओ कहाँ, और कैसे हो, और समय कहाँ बीटा, जब ये वस्ता नहीं शु प्रविद गोंचने का परियास कर रहे हैं कि पकड़ो ले चलेंगे वही पर कि वही पर ले जाने की त्यारी है इसे कभी वैसे कभि एसे कभी इस तिक नम से बार बार समझाना पड़ता है भी कैसे किसी ना किसी तरीकी तो समझ लो बाबा, कोई तो तरीका लगा लो, कुछ तो समझ लो, यह ऐसी एटके रोगे सारी जिन्गी, अभी समझ लो, यही समय गुरुपाए में गोता लीजे खाए, गोता लीजे खाए, नाम के सरवर माई, अफ़ी जात नगी चांज दाओ फिर ऐसा ना ही, ये मौका बीट गया ना, फिर कुछ समझ में नहीं आएगा, ये अफसर बीट गया, दाओं फिर ऐसा नहीं, ये चांस दबारत बारत नहीं मिलता नहीं, ये तो दिक्कत है, इंसार पुरा जीवन खपा देता है, और मरते मरते तक भी इस बात समझ में आ आप देखो अपने आस पास हजार लोगों पे दिश्टी डालो हजार लोग और देखो कि कुई हजारों हजार में से कोई एक भी है जो सही दिशा में जा रहा है जिसने परमात्मा को इतना सा भी पैचान लिया है फोड़े दान पूर कर भी रहे हैं तो वो भी अपने एंकार क किस रूप में है कहां बैठा है वो परमात्मा को यथात रूप से जान लिया तो समझ में आ जाएगा कि जो तू है वो मैं हूँ इस बाशाक इस बात को अपने पीतर दारना पड़ेगा और यह उतारे बगएर गुजारा नहीं है उतार लेना उतार लेना कॉल्डन चांस मि है यह मनुष्य जीवन बार बार तो मिलने वाला है नहीं मिला है तो उसका फायदा उठाएं कोशिश करें उसके नाम में डुब की लगाने की अपिश है नहीं नाम समकोय बऑष्य साथ फरमाते है रंचक घट में संचरे सबदन कंचन होए लोहे को सोना बनाना हो तो युठ्टि क्या है तो नगहें कहा कि सभी रसायदा नाम करे नाहीं नाम समकोय को सके तो नाम का जाप कर और विस्व्यालनला शाब क्जिवी विसर नहीं दातार पर मात्मा को न विसर अपना नाम देव प्रभु देव अपना नाम ऐसी कृपा करो मेरे मन से आपकी याद न विसरे मेरे गुरुदेव फरमाते है याद है तो आबाद है वरना सब परबाद है कुमारे पुझे संथ फरमाया करते थे सोई घड़ी सुलक्णी जड़ी गुजरे शुह देनाल पंजाबी में बोलते हैं सोई घड़ी सुलक्णी वही बात परवान है जड़ी गुजरे शुह देनाल जो अपने प्यारे के साथ बीटती है वही घड़ी सुलक्णी है सबीर संगत साद की साहिब आवे याद लेखे में सोई घड़ी पाकी दिन बरबाद संगत साद की साहिब आवे याद साद की संगत बैठो गए तो परमात्मा की याद की बात ही करेंगे न जई तो होगा और किसकी बात करें मुले के दोड़ मस्जिद तक वो जहाँ सोच सकता है हमारी तो सोच वहीं जाती है गोम किपिर के जो बात उठती है हिर्दे से बस वहीं तक ही जाएगी और किसको याद करें पहली जीवर में कुछ हो आपके लिए कुछ होगा तो होगा हमारे लिए कुछ नहीं है उसके लिवा जब उठते जाकते सोते जाकते खाते पीते विसरता नहीं और धन्य है ओ लोग धन्य है ओ लोग कुनाश अजिवर माते है नाहों जपी तपी नहीं पड़ेया मूरक मुगदा जनम गया प्रणवत नानक तिन की शर्णा जिन तु नाहीं विसरया कि मैं कोई जपी तपी सन्यासी पड़ा लिखा नहीं हूँ मैं कोई जपी तपी सन्यासी पड़ा लिखा नहीं हूँ पर कहते हैं मैं उन लोगों की शर्ण में हूँ मैंने उन लोगों का पल्ला पकड़ रखा है जिन्होंने तुझे कभी बुलाया नहीं प्रणवत नानक तिन की शर्णा जिन तू नहीं विसरया जिन्होंने तुझे कभी नहीं बुलाया मैं उनकी शर्ण में हूँ मैं उनकी शर्ण में जाता हूँ जो हर वक्त तुझे अपने हिर्दे में रखते है आप रखते हो क्या आप रखते हो याद रहती है परमात्मा की 24 गंटे खाते पीते उटते बैठते चलते फिरते दिल में बस एक वोई धुन चली रहती है प्रवत नार कतीन की शर्णा ऐसे लोगों की शर्ण में भी चले जाओ ना पकड़ के बिठा के उनकी पले पड़ जाओ जैसे दैसे करके गल पड़ जाओ भाया मैं तु ले चलो ऐसे लोग कई न कई पकड़ के पार कर देंगे तो प्रियास करना कि हमारे भीतर भी पर्मात्मा की लगन पैदा हो सके गुरु से लगन ही तो नहीं पैदा होके देती गुरु से लगन ही तो नहीं पैदा होके देती तो थोड़ी से लगन पैदा हो जाए आनन्द आ जाए अंदर से जितनी हित संसार से तु सारा दिन चिंतन करता है, उसका इतना सा भी चिंतन कर ले, अपने बेटे के बारे में, अपनी बेटी के बारे में, जितना टाइम तुम सोचते हो, अपने पती के बारे में, या अपनी पतनी के बारे में, जितना सोचते हो, जितना हित संसार से हो, इत इतना परमातमा से करके देखिंगे चला जाये वेखनथ beim प्ल्ना पकडे कोई सब आप जोड़के Khabd track फुरा क्वे प्ल्ने वाला ने वाला ने होगा जितना इसन सार से प्यार करकत है एक बार परमातमा पुने आधा कर ले आधे से पुने आधा कर ले आधे से पुने आधा कर ले तब भी एक घड़ी आधी घड़ी आधी से पुने आध तुलसी संगत साद की कटें कोट अपराद इस सत्संग कोई ढंग से सुन ले इस सत्संग कोई ढंग से सुन ले इसमें भी तरे करोडों अपराद कट जाएंगे संगत साद की संगत संतों की संगत में बैठे हो सुन लो परमात्मा के नाम की महिमा सुन लो सत संगती कैसी जानिये किसे कहते हैं जित्थे एक को नाम वखानी है जहां पर सिर्फ परमात्मा के नाम की चर्चा होती है, परमात्मा की चर्चा होती है, उन्हारक साथी फिरमाते हैं, सुन सुन जीवा तेरी वानी, मैं तेरी वानी सुनता रहूं, कोई महिमा गाता रहे, मैं सुनता रहूं, मेरे दिल में इतना प्यार पैला हो जाए, और आया कुछ दिल में प्यार, या वही अपनी लगन संसार से भी भी बरकरार है, सुन रहे हैं, संसार जो के साथ प्रीत का रिस्ता भी बना के रखा हुआ है, बड़ी मुश्किल से समझ में आता है, जिजोड जिजोड कर जगाना पड़ता है कही ना कही, जाग जाओ, जाग जाओ, यूट्यूब चैनल पे, मेरी इंट्यूशन पावर कैसे बढ़ जाए, मुझे इंट्यूशन पावर बढ़ानी है, बहुत बढ़िया, इंट्यूशन पावर तो बढ़ानी है बाबा, इंट्यूशन पावर क्यों नहीं बढ़ानी, इंट्यूशन पावर के वीचे बढ़ा यह पहले कितनी बार आपको यह पावर दी जा जो क्या पता है आपको जब हम हिस्तरी में जाकर देखते हैं ना पास लाइफ देखते हैं इसलिए मैं जोड़ा पास लाइफ में इनटरस्ट लेता हूँ कभी कभी कि भी ये जो बंदा आज मांग रहे इसने पहले कभी मांग ने रखी होगी क्या और क्या मांगा होगा तो परमात्मे ने दिया नी होगा अच्छा चलो पता चलबीगा तुमेरे रखो तुम्हारे को इंट्यूशन पावर आभीगी फ्यूटर की सारी घटनाए तुम्हें पता लगजी, तुम दुनिया को बता दोगे तुम कहीं पढ़े होगे, कुछ उल्टे सीदे नए करम बना बैठोंगे परमात्मा के नियूमों में इंटरफेर कर बैठोंगे मत करना, मत करना मैं नहीं बताता लोग के थे अच्छा बताओ इसका ये इसके साथ ऐसा होगा के नहीं होगा नोक्री लगी की नहीं लगी की मैं फ्यूचर क्यों बताओं अगर फ्यूचर मैं ही बताने लगा तो फिर आप तो मैंनत करना बंदी कर दोगे मैं कोँगा कि हाथ तो मेरी नोक्री लग जाएगी और तो उस दिन से काम छोड़के बैठ जाओ आप तो नोक्री लगी जाएगी मैंने बोल दिया फिर क्या काम कتم जै तो हो गया और दोश देने के लिए संजीम मलिक है से ही फिर क्या दिक्कत है आपने बोला था अरे बाबा तो तुने मेनत करने बंद कर दी इसलिए इनके उपर क्रॉस लगा दिया जाता है और जिस फ्यूचर को बदला ही नहीं जा सकता तो जानके क्या कर लोगे जब बदला ही नहीं जा सकता तो जाने के बदला जा सकता है तो बदल डालो बदला जा सकता है तो बदल डालो ये विर्थ की चीज़ों से कैसे इनकी विर्थता आपको संवझ में आ जाये मैं सरफ ये बता रहा हूँ लोग लगी होते हैं मेरी powers activate हो जाएं अचा कर कह लोगे बताओ, एक ही बात मांगने लायक है, एक ही बात कबीर संगत साद की साहिब आवे याद, किसी तरीकी से उसकी याद आ जाए, इसलिए जो सच्छे सादक है न, वो वेर्थ की चीज़ों में नहीं पढ़ते हैं, लेकिन प्राब्लम ही है कि लोग सीधी सीधी बात को लोगों को समझ में नहीं आती, उनको घुमा घुमा के बताना पड़ता है, सीधी सीधी गोली कह दो ना कि ये कड़वी है, फोड़ी कड़वी गोली लगते हैं समझ में नहीं आती, उसके फोड़ी चाश नीशी लगानी पड़ती है, वो सफे समझाना पड़ता है, भी अब खाले मिठी लग रही है, हाँ लग रही है, छोटे बच्चों को नहीं खिलाते हैं, आकर आकर बच्चा करते हैं, चीनी डालते हैं, खाले ते हैं, मिठी लग रही है, चलो, साथ में कड़वी रवाई में डाल देते हैं, ऐसी लोगों को बार बार मिठी गोलियां दे देकर खिलाना पड़ता है कोई जैसे भी करके रीज जाये मेरे गुर्मा ये फरमाते है तेनु गर्ज है हमें गर्ज पढ़ी हुई है इनको गर्ज थोड़ी है ये तो पढ़े हैं यहां पर आज भी पढ़े हैं दस जनम बाद भी इन्होंने यहीं मिलना है सो जनम बाद भी है यहीं बटा करेंगे हमें गर्ज है क्योंकि हम जिम्मवारी लेकर आए हैं वहां से जिम्मवारी लेकर आए हैं गुर्मा ये फरमाते हैं हमें गर्ज है क्योंकि हमने तुम्हारा जिम्मा लिया है कि किसी जीवन में तुमने प्राटना करी दी तुम्हारे क कि कि किस कारण से हमें जर्थे पर आना पड़ा है और इसलिए तुम्हें बार-बार प्यार से समझाते हैं कि बाबा समझ लो समझ लो यह वसर बार-बार नहीं आता कि कब समझ में आएगा अभी भी अब ना भजस कब भाई आवे अंतना भजिया चाहिए मिर्त्यू के समझ लपेगा यह गल्स है भी छोड़ दे अभी मौका है अभी जब लग जरा रोग नहीं आया जब तक बढ़ापा नहीं आया कोई बिमारी नहीं लगी देखे हैं लोगों को कैसे कैसे लाचार पड़े होते हैं कभी कभी सच में मौत का नजारा देखना आना त पता चलता है जब लग जरा नहीं आया बढ़ापा नहीं आया किसी वर्दाश्र में जाकर देख लोगों कि क्या हालत होती है अपने घर में देख ले मुझरू की जब हालत होती है क्या हालत हो जाती है स्वांस लिना मुश्किल हो रहा है चलना मुश्किल हो रहा है यह हटियां हिलती हैं अंदर से जब लग जरा रोग नहीं आया जब लग काल ग्रसी नहीं काया तक काल ने तरी काया को नहीं ग्रस लिया जब लग विकल भाई नहीं वानी बोलता है तो मुझ से ठुतलाता है यह हम सब के साथ होने वाला है अपनी future जानना है तो देख ले यह future है समझ में आ रहा है जब लग काल गरसी नहीं काया जब लग विकल भई नहीं वानी भजले रे मन सारंग पानी जब तक तेरी वानी विकल नहीं होगी भजले पर तुतला तुतला के तुतला तुतला के बोलेगा बोला नहीं जाएगा अभी मोका है अभी मोका है ये गोर्डन चांस मिला है बार बार ये गनिमत वक्त नहीं मिलता मिल गया है तो कदर कर ले परमात्मा ने बड़ी मुश्किल से दिया है बड़ी मुश्किल से मोका बिन ही प्रियास तो वे भव भंगा इसी सत्संग को सुनते सुनते किस दिन निवढ़ जाना तब भी कल्यान हो जाएगा मन में याद तो आएगी कहीं ना कहीं परमाथभा कि याद आजाये बस हो जायगा कल्यान किसी ना किसी तरीकisphere से दिल में वो प्यार से मीठी गोली खालो ज्यादा अच्छा है नहीं तो फोड़ी सी शेहद लपेट के खिला दो तब भी चल जाएगा पानी के साथ गटक जाओ तब भी चल जाएगा शेहद के साथ पानी के साथ चीनी के साथ ऐसे या वैसे जैसे मर्जी तो जी मीट कटक जाओ, कोई बात नहीं, जिसको जो अच्छा लगता है, वो गटक लो, प्यार से बात समझ में आरहिए? या फिर कुट पिट के समझोगे, या फिर कुट पिट के समझोगे, अब वो अब आपकी एपनी मरजी है, शुकर है परमात्मा का, प्यार से ही समझ आ बात नहीं तो फिर परमात्मा के पास तरीके तो सारे हैं आज तक जितने थपेड़े पड़े हैं इसी वज़े से पड़े हैं मेरे गुर्दे फरमाते हैं सारे दुख विछोड़े के दुख हैं तो विछड़ा हुआ है सारे दुख विछोड़े के दुख हैं विछड़ा हु कई ना कई से कोई ने कोई रिष्टे के तुरू लपेड़ देता है और देखो क्या ऐसा नहीं होता हर दूसरे दिन कई ना कई से पिटाई नहीं होती जिन्नोंने संजार को तोड़ा गहरा पकड़ा है उनकी पिटाई थोड़ी ज्यादा होती है जिन्नोंने नहीं पकड़ा तो उनके पिटाई काम हो जाती है फिर दिरे अब जिसके पकड़ जितनी गहरी होगी उसके जिस रिष्टे में जिस चीज में मोह लगाएगा ना उसी तरफ से थपड़ पड़ेंगे उसी तरफ से अगर पैसे में मोह लगाया बहुत ज़्यादा ये पैसा जी का जंजाल बन एक दिन पतनी या पती में नहल लगाया बहुत प्यार किया तो समझ लेना वो भी एक दिन मुसीबत ही बन जाएंगे क्या लगता है क्या लगता है पतनी को याद करते करते लोग कैसे दिन बर में एक दूस को कितना दिमाग में लगाते हैं मग किसी तरीके से सब के साथ रि तुछ राजी फरमाते हैं, जननी, जनक, बंदू, सुत, दारा, तन, धन, भवन, सुहर्द, परिवारा, तन, धन, भवन, जहां जहां तुने अपना रिष्टा जोड़ा हुआ ने संसार के साथ, जननी हो, मा, पिता हो, जनक हो, बंदू हो, सुत हो, बेटा हो, बेटी हो, दारा, पत्नी हो, या पती हो, तन हो, भण हो, स्थारा परिवार हो, सबके ममता ताग बटोरी सबके ममता रूपी थागे बटोर ले सबके ममता ताग बटोरी ममपद मनही बांदी बरी डोरी कहते हैं मेरे चर्णों से भगवान फरमाते है कि मेरे चर्णों से प्रीत की जोड़ी बांदे इन सबके रिष्टों के तार ऐसे बटोर ले फिर इनकी एक रस्ती बना और मेरे चड़नों से बांदे भगवान परमारे मदब परमात्मा की चड़नों से बांदे मम पद मन ही बांद ही बरी डोरी भगवान राम फरमाते मेरे चड़नों से बांदे फिर तुरी मुक्ति सब तैह है तुझे कुछ नहीं प्रमात्मा को पहचान लिया जो अपने काम में लग गए वो अपना तो काम करी ही गए औरों का भी कल्यान कर गए एक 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 अकेले यात्रा पर मात्मा की यात्रा पर चले थे लेकिन अप दिरे दिरे सब कठे होने लगे कारवा बनने लगा यात्रा बड़ी प्यारी ह शुकर है तो ऐसे लोगों का साथ पकर लेना बड़ा आसान होगा बड़ा आसान होगा किसी ना किसी तरीके से बड़ा चाहने वाले लोग हैं सजन से नाल में चलन दियां नाल चलन ऐसे सजन लोगों से अपना रस्ता अपना वास्ता जोड ले जो बृत्यू के समय भी तरह साथ ना छोड़ें चलन दिया नाल चलन जित्थे लेखा मंगे जित्थे खड़े दिसन गुरु माराज प्रामिस करते हैं वाइदा करते हैं कि तो थोड़ा सा भी याद कर ले थोड़ा सा भी थोड़ा सा भी याद कर ले जहां मोका होगा ना वही सामने खड़े नजर आएंगे जहाँ जरूर पढ़ेगी यमराज जब हिसाब किताब पूछेगा ना सबसे पहले गुरुदेव वहाँ पर खड़े होंगे गुरुदेव की तरफ से मैं बोल रहा हूं कि कह रहा हूं कि वो ऐसे डंके के चोट पर खड़े हो के कहते हैं हम साथ है तुमारे यहाँ भी और वहाँ भी जब यम की कचैरी में पहुचेगा ना जब हिसाब किताब पूछा जागा तुम बस एक ही कह दियो पिरा बाब मेरे पिता बस मेरे को नहीं पता मेरे को कोई हिसाब किताब नहीं आता जिन से पूछो जो पूछना है जिसको यह समझ में आ गया पिर रह रह दर गय कहे ना कोई आओ बैठ आसन सब देई कहते हैं जमराज नतमस्तक हो कुरूं का स्वागत करते हैं जाओ भाई तुम्हारी तो टिकट परमात्माने खुद अपने हाथ में जिसकी डोर हाथ में ले रखे तुम्हें कुछ क्या कह सकता है सारा हिसाब किताब कौन करें क्योंकि तुमने संसार में रहते हुए अपने सारे के सारे हिसाब किताब से मर्पित कर दिये प्रमात्मा के चरणों से प्रीट करिश्टा बाद दिया धन्ये हैं वो लोग जोने संसार में आकर ये महानकारे कर लिया आपने कर लिया है आपने प्रीट का रिष्टा जोड़ लिया है प्रभू के साथ यूट्यूब वाले सभी को समझ में आ रहा है सभी को बात पले पड़ रही है ममता के ताग बटोर लिए कि नहीं बटोर अभी तक या भी और दो चाहर जर्म लगेंगे और दो चाहर जर्मों के बाद बात समझ में आएगी अभी आ चुकी है समझ में अच्छा है जल्दी समझ लो असान है अभी तो बात पले पड़ जाएगी तो बात में बड़ा मुश्किल हो जाएगा इस आप किताब राइट बात में बड़ा मुश्किल है अभी तो चांस है शरीर में जोश है, शरीर में टाकत है, मन में जोश है, हिम्मत है, कर सकते हैं कुछ, किया जा सकते हैं, भज लीजी भगवान यही में भल है अपना परमात्मा को याद करते हैं, हिर्दे के अंदर अपने ही बीतर बैठे परमात्मा को याद कर, संसार के कामों से भाग जाने को कभी नहीं कहा, जाग जाने को कहा, जाग जाना, बड़े प्यार से जाग जाना, और फिर आप पाएंगे कि दिरे-दिरे संसार के समझती जी अपने आप, आपके फेवर में होने लगती है, आपको लगता है कि परमातमा आपको पल-पल पे क्वार्ट करते हो जाते हो तो दो डाउट हो और रस्ते का अब बता नियों इस तरह जा रहा कि निया रहा तो साइन बोड़्ट बताते हैं यह साइन बताते हैं कि परमात्मा के तरफ जाने वाले किलोमेटर घट रहे है तो क्या होता है बार बार नंबर रिपीट होते हैं एंजल नंबर दिखते हैं रिपेटेड नंबर दिखते हैं परमात्मा अलग लगते हैं उसे साथ देता है वो क्या कह रहा है और आपको लगता है अपने प्रॉबलम का मुझे स्वते हैं चीज तक ही याद पता लग जाए कि आप सही जा रहे हैं तो इसलिए इस सिंबल चेक करते हैं कि मेरे अंदर चेंज़े आ रहे हैं क्योंकि रास्ते का पता आना तो पॉसिंबल नहीं है कैसे पता चेले कि आप सही जा रहे हो तो यही अंदर का रास्ता है जैसे जैसे changes आएंगे अपने भीतर वैसे वैसे बाहर भी आपको परिवर्तन दिखाई देने शुरूर होंगे मन में जब शांती ज़्यादा ठैर रहा हो ज़्यादा रहने लगे अनन्द रहने लगे अब सुख और दुख के दे संभाव रहने लगेगा पहले सुख से सुखी हो जाते थे दुख से दुखी हो जाते थे अब सुख से उतने सुखी नहीं होते जितने पहले होते थे दुख से उतने दुखी नहीं होते जितने पहले होते थे मन में एक संभाव रहने लगा है बात पले पढ़ रही है समझ में आ रही है तो जब ऐसा होने लगे तो इसका मतलब है कि आप सही दिशा में जा रहे हैं शुकर मनाए परमात्मा का कि आपको सही दिशा में ले जाया जा रहा है तो धन्यवाद ऐसे तो बनता ही है आप अपने प्राबलम खुल से सोल करना शुड़ू कर देते आपको लगता है कि मेरी समस्यों का समाधान सिर्फ मेरे ही पास है मैं अपने आपको समय दूँ आप ज़्यदा लोगों के पीछे नहीं पढ़ते फिर पता है मेरी समस्या है मैं समाधान ढून लोगा अकेले रहना अच्छा लगने लगता है अपने आप से प्रेम होने लगता है एकांत अच्छा लगने लगता है आपको पता है कि कोई आपकी समस्या नहीं सुल जा सकता पहले होता था चोटी सी बात हुई कई ता उसको फोन कर कभी इसको फोन का भी इधर पूछ, कभी उधर पूछ, दिरी दिरे खुद के अंदर समिटना शुरू हो जाता है, लगता है कि ठीक है, क्या फरक पड़ता है, कौन बताएगा तिरी समस्था का समाधान, हाँ, सफसंग में जरूर आ, सफसंग में जरूर आ, कि कही न कही तो सम में आए, वहाँ चल, लेकिन चल तो सही, और दो कदम चल, देख परमात्मा तुझे, दस कदम ना लेने साथ में तो मोल देना, यही कि स्टेप बाइस्टेप, स्टेप बाइस्टेप गाइडेंस का पूरा इंतजाम है, तुझरा कह तो सही, तो कह तो सही, इसलिए खड़ा रहा कि तुम मुझे फुकार लो, फुकार कर दुलार लो, दुलार कर सुधार लो, इसलिए खड़ा रहा, हम इंतजार करेंगे तरह क्यामत तक, परमात्मा के आगे इंतजार करते हैं, यह खुदा करे कि क्यामत हो और तु आए, लोग आने, इसको कुछ में मतलब निकालती हैं, लेकिन हम जो बात कर रहे हैं, बात सिर्फ सटीक एकड़म, उसी का इंतजार है, तेरी उमेद तेरा इंतजार करते हैं, बद तेरे एक ही भरोसा है, तुलसे जाजी कहते हैं, एक भरोसा, एक बल, एक आस विश्वास, कौन, कौन, किस की बात कर दे हैं, एक भरोसा, एक इक बल एक आस विश्वास स्वाति सलिल सत्गुर्ज चरन है चातरक तुलसिदास। बस वो इकी चीज की मांग करता है। किसी तरीके से स्वाति नक्षत्र के अंदर खास तरह के नक्षत्रों की अवस्था होते हैं, 27 नक्षत्रों में से एक होता है स्वाति नक्षत्र, उसमें से उस वक्त बारिशो, स्वाति नक्षत्र और बारिशो, और वो बून सीदी सीदी अगर उसके मुझ में गिरे तो वो लेगा ने तो पानी नहीं लेगा कुई और नदीया भड़ी पड़ी रह Toune sous कि स्वाथि सलिल सद्गुरु चरण अगर कुछ मिलना है सद्गुरु चर्ण न हखा सब्टमिस सघर कि कटम लूगा ति मैं परियोशाह भे सब वजमितिकले जाना हुआ, शम्शान जाना हुआ, शम्शान में जब जिनको भी साथ लेकर गए थे, उनकी शम्शान की शव या तरह में साथ गए थे, तो वहां पर एक पॉइंट होता है, जहां तक जहां पर शव को रखा जाता है, और उसके बाद उनको उठा कर वहां से आगे ले जाए तो लास्ट में जहाँ पर संसकार किया जाता है तो वहाँ पे लिखा हुआ था इतना साथ देने के लिए शुक्रिया, दोस्तो आगे का सफर हम खुद टैय कर लेंगे हमारे मृत्यू के समय यही दिखा रहेगा इतना सफर साथ देने के लिए शुक्रिया अभी से लोगों को कह दो हम मुर्ट्यू के बाद कौन कहने आएगा कौन पढ़ेगा उस बोर्ड को कोई मारे जैसा बावला पढ़ा है तो बात अलग आम लोगों ने तो पले ना पढ़ा है बात के कह रहे हैं उसको बात समझ में नहाएगी ना बात समझ लो तो पहले से कह देते हैं यहां तक का साथ देने के लिए शुक्रिया दोस्तो आगे का सफर हम खुदी तै कर लेंगे और एक उसको कह देना याद करके परमात्मा को की प्रभू तू ना साथ छोड़ देना एक तेरे भरोसे पर सारे संसार से लड़ लिया हैं तेरे भरोसे में सारे संसार से लड़े हैं तो साथ ना छोड़ देना और जिसने उस प्रमात्मा के उपर एक ये वाला भरोसा रख लिया है प्रमात्मा निराश करतेगा अरे संसार में भी तुम किसी को कह दो ना कि मैं तुम्हारे भरोसे हूँ जरा मेरा भरोसा ने तोड़ना संसार में भी शायद वो व्यक्ति आपके लिए पता नहीं क्या कुर्बान गर दे अगर आप उसे ऐसा कहो तो प्रमात्मा भरोसा तोड़तेगा एक बार करके तो देख ले संसार पर बड़े भरोसे किये हैं एक बार एक बार कह दे दिल से कह दे बस मैं तेरा हूँ ए प्रभू मैं तेरा हूँ मैंने दिल से माल लिया बस अब मैं तेरा हूँ मैं तेरा हूँ दिल से कह दे एक बार सारे के सारे हिसाब किताब ना पूरे कर दिये जाएं तो कह देना, एक बार, लाक शीष तू दे चुका यम राजा की भेंट, लाक शीष तू दे चुका यम राजा की भेंट, एक शीष तू ने ना दिया, श्री सत्गुर की हेत, एक शीष तू ने ना दिया, श्री सत्गुर की हेत, अगर देना होता त तो जैसे लाखों शीष तुने संसार पर कुर्बान कर दिये, एक सिर इस बार गुरु माराजी पर परमात्मा पर अपने इष्ट गुरु भगवान पर कुर्बान कर दे, तुझे संसार की तरफ कभी दुवारा मुड़ के नहीं देखना पड़ेगा. बात पले पड़ रही है, समझ में आ रहा है? तो दीरे दीरे अपने भीतर वो जागरती अपने भीतर जगानी है, अपने भीतर वो जागरती लेकर आनी है, कि किस तरीके से हम परमात्मा के तरफ मुड़ते चले जा रहे हैं? और मजे की बात है कि जितने जितने आप परमात्मा के तरफ मुड़ते हो चले जा रहे हैं, आप खुद परमात्मा होते चले जा रहे हैं, आप खुद उसी का रूप होते चले जा रहे हैं, तो प्रियास करते रहना, थोड़ा जादा, थोड़ा जादा होते होते होते, एक और दिन हो जाएगा एक दिन वो प्रेम एक दिन वो प्यार एक दिन पर मार्त्म के प्रति वह समर्पन का भाव अ ही रहे हाई है एक उसक्छ यjam आ infamous को पर भी चाहे है अभी हो सकता है यहाँ possible है, यहाँ सम्भव है, शुकर मना लेना कि यहाँ पर प्यार से समझाया जा रहा है, यह तो यम के दूट मार मार के समझाएंगे ना फिर पल्ले पड़ता है, फिर इसको जब चीके निकलती है ना अंदर से, फिर यह परमात्मों को याद करता है, फिर तब फैदा क्य इसलिए अभी त्यार से समझाया जा रहा है, जब लग जरा रोग नहीं आया, जब लग काल ग्रसी नहीं काया, जब लग विकल भई नहीं वानी, भजले रे मन सारन पानी, अब नभजस कब भाई, आवे अंत नभजे आ जाई, जो मिर्ट्यू का समय आएगा, फिर याद न अभी से कर ले, छुड़ा जिकजूर कर उठा अपने आपको सुबह कह, हरीवन देहे फ्रवु मैतली शरण में हूँ, अभी कह दे, अभी कह दे, दिल से कह दे, बैठा हुआ है, वो सुन रहा है, दिल के अंदर ही बैठा हुआ है, दूर थोड़ी है वो, कोई उसके लिए लगाने की जरूरत नहीं है, मिनारों पे चड़ँड़के लोह हमकी धल्लापन मचाने की जरूरत नहीं है, वो,ill चीटी के बग नेवर बाजे, सो भी साहिव सुनता है, चीटी के पैरों में घुम्रु बजते हैं, वो थो साहिव को सुनाई पढ़ते हैं, तुम अपने मन म जो फुरने उठाते हो ना वो सब सुनाई देते हैं उसको, उसको नहीं पता चलता, सब पता चलता है, तो अपने मन के हर संगल्ब को उस पर कुर्बान कर देना, हर संगल्ब को कुर्बान कर देना, स्वांसों की माला पे सिमर लेना, उसका नाम भूल नहीं जाना, कि मौका ब साहब आवे याद, लेखे में सोई घड़ी, बाकि दिन बरबाद, ये सब सब सुनते सुनते ही, शायद बीतर उतर जाए, शायद किसी के धिर्दे में बात उतर जाए, समाजा जाए, कल्यान हो जाएगा। जरूर हो जाएगा भरोसा है हमें भरोसा है हो जाएगा इसलिए कहना पड़ता है बार बार चलो किसी तरीके से सही ऐसे नी तो वैसे वैसे नी तो वैसे वैसे नी तो तैसे समझ लो और अपना कल्यान करो और चलो साथ लेने आये हैं यहां पर बार बार अभी तो प्यार से हा तो पुछा जा रहा है त्यारी चलने कि या फिर कुट पिट के जाओ गए अभी है प्यार से चल पड़ो अभी तो प्यार से मैट कर रहा है सब कुछ थीक ठाक है तो प्यार से बुलाया जा है चैई Meng ने अभी तो बोला जासकता है उठाकर हाथ तू कह अब आपने आप से कि अब भूलना नहीं जो मर्जी हो जाए हर करम अपना करेंगे ए प्रभू तेरे लिए दिल दिया है जान भी देंगे दिल भी दिया है धीरे दिले अपने आपको कुर्बान कर देंगे ए सद्कुरू ए परमात्मा तेरे रस्ते पर चलते चलते हजार हजार रुकावटे आएंगी तो भी कुर्बान कर देंगे अरे बिछड़ा है इसलिए दुखी है बिछड़ा है बस एक बात समझ ले मिल जाएगा आनदित हो जाएगा सदा सदा के लिए और करना क्या है करना क् स्वासों के साथ उसके नाम को जोड ले प्यार का रिष्टा बना ले कि सत्तन सुनते सुनते शायद कुछ समझ आ जाए शायद किसी के दिल के कपाट खुल जाए ने तो चाहिए अब प्रियास तो किया है बाकी उसकी मर्जी जो कहा गया था हमने वो किया आप जानो कितना दिल में प्यार पैदा हुआ कितना समर्पन पैदा हुआ जड़ा खुझ से पूछ के देख लेना शुकर है परमात्मा का जिसने भी जपा जिसने सोच भी लिया ना सत्संग की थोड़ी सी याद भी आगे ना इसाब किताब बराबर कर देंगे चिंता मत करना इतना बरोसा तो रखना मेरे गुरुदेव का एक छोटा सा जिक्र याद में आता है एक वेक्टी हमारे गुरु महराजी का परशाद हमारे गुरु महराजी का बड़ा फेमस है परशाद का मतलब अब जब भी अपने गुरु के दर्शनों को जाते है न तो वहांसे परशाद भर-बर के बांटेगा, उसका दिल करेगा कि वो बांटे, जिसके पास भी परमात्मा का परशाद आएगा वो बांटेगा जरूर, वो टिक नहीं सकता, वो अपने आप में वो भो वो उस परशाद को लेकर अकेला नहीं खा सकता कभी भी नहीं सवाली नहीं पैदा होता है वो बांटेगा हमेशा इसलिए कहा जाता है कि परशाद वही जो बांट कर खाया जाए तो बांटेगा वो तो परशाद जो है ना हमारे एक मातमा जी परशाद जो है वो बांट देते हैं परशाद सब को बांट देते हम लोग भी ज प्रशाद दिया होगा, तो कुछ दिनों के बाद उस वेक्ति की बृत्य हो गई, किसी वेक्ति की बाद कर रहे हैं, उसकी बृत्य हो गई, और अब वो देखता है, उसके जीवन में सारे करम काले पीले जो भी उसने कियोंगे, लेकिन प्रशाद कहीं से परमात्मा का, बीट गया, जब उसे परशाद खाया था और जब मृत्य होई, काफी गैप था उसने कभी एकाद बाद जैसे परशाद खाया और बाकी उसे, तो एक बार जब वो मृत्य होई और उसको लेकर जाया जा रहा था, तो बड़ा मतलब मन से दुखी और जम्दूत उसको सुक्षम शरीर दिया जाता है, यम्पुरी के रास्ते जाते हुए, एक सुक्षम शरीर दिया जाता है, इसको भूव शरीर बोलते है, वो सिर्फ सजा के लिए दिया जाता है, उसको तकलीफ दिया जाती है, वरना तो आत्मया से शुद्री वो जाती है, लेकिन उस शरीर द वो महत्मा जी जिसने उसको परशाद खिलाया था, महत्मा जी वहाँ पर खड़े वह एंगा उस रस्ते पर, इसने उनको पहचान लिए, इसने कहा कि इनके हाथ से मैंने परशाद खाया हुआ है, और अब यम्दूत उसको पीट लग रहे हैं, लेकिन और महत्मा जी के जो पा महत्मा जी की तरफ, ये अंतर की जगत में हो रहा है सब कुछ, अंतर की यात्रा में सुक्षम शिरी के साथ हो रहा है, तो वो महत्मा जी की तरफ वो चल पड़ा, दो कदम उसने वहाँ पर बढ़ा है, उसकी तरफ महत्मा जी की तरफ जाए, जैसे ही वो महत्मा जी के चल तर फिए गेरा बनावा था, सरकल बनावा था, और वो सरकल के बीतर है वो पहुँचा, अब यमदूतों की हिम्मत नहीं है कि वहाँ जाके उस गेरे के अंदर पहुच सकें, और यमदूत, वो पहुचा है और मातमेजीन उसको दो-चार बाते वचन फरमाने शुरू करती है, अंतर के जगत में घटना घट रही है अब मातमा जी उसको बाते करने शुरू करने तो यहां कैसे आया क्या हो गया वो बाते अपने बता रहा है अब यम्दूत जो है ना वो उस घेरे के दर प्रवेश नहीं कर सकते हैं वो खड़े हैं उसको बार बार खड़ों के डंडे से डराते हैं अपने वो भाले बाले दिखाते है तो मातमा जी उसको वो जो देखके डरता है वो बार देखने कि जूरूर सनी तुझा यहां ने तो यहां देखता तरह कल्यान हम करेंगे और वो उनको देखता रहता है अब जितना समय वो मातमा जी के संपर्क مें दाएरे में तरह परशाद काया था उसका जो पुण्य था उस पुण्य के बल पयो मातमा जी जी के उनको दर्शन अंतर में हुए और फिर उसक आत्मा को उद्शे जम्दूतों के चंबल में जा चुकी थी किवल उनके पास बैठने मातर ही मनत तो उनके सरकल में प्रिवेश करके मातमजने का पीशे मुड़के मत देखना अब तू जितने टैम तू हमारे पास रहाई इसका जो पुन्य है वो इतना है कि तुने की हुए सारे पापों पर भारी है इसलिए अब तू जब एक टाइम बीट गया मातमजने का अब तू जा अब यमदूद कहा यमदूद तो गैब होगे मापकी जगा देवदूद परगट हुए उन्होंने कहा कि प्रभू आपके तो पुन्य इतने कथे हो गया जिए देर तूमने संतों की संगत करी है यहाँ पर उतनी चे देर में तूम्हारे पुन्ये कथे हो गया जाओ तुमारा कल कल्यान हो गया लेकिन कहीं न कहीं शरदा भी रही होगी इसका मकसद क्या है प्रियास करना हम जब लोगों को लंगर बाढ़ते हैं कुछ खिलाती तो भाव क्या होता है इस प्रशाद को ये गुरु का अमरत है सब के मुँझ में जाए जिसके भी अंदर जाएगा उसके अंद बात समझ में आगी होगी रहें चलिए जन्यवाद अदा करते हैं स्वांस स्वांस सिव्रो गोविंद मन अंदर की उत्रहें चिंद आकरी जो प्रैक्टिस है आकरी जो बात है जितना भी सत्संग सुना इसे दिल में बसा लेना हो सके तो स्वांस स्वांस में प्रभु का नाम से बन करना दो गंटा मेरे गुर्दे फरमाते हैं बैठ कर एक गंटा सुबह कर रहो बाकी के टाइम में पंदरा पंदरा मिनिट करके दस-दस मिनिट करके जोड़ जोड़के एक गंटा उतुड़ा कर लो दिन में जब मोका मिले जहां मो का मिले टी ब्रेक लेते होना कभी-कभी लंच ब्रेक टी ब्रेक होता है यह से ब्रेक ले ले लो दोने ech लगाज करते हैं कि अभी-जीत जीम हमें इस बात की समझ आई है, गुरु की कृपा है, गुमात्मा की दया है हमारे उपर, हमें सत्के रास्ते पर ले जाया जा रहा है, इसके लिए शुकराना करें, और स्वांस्वांस में उसके नाम का जाब करके अपने जीवन को सफल बनाएं, थैंक यू बरी मच, बहुत बह शुक्रिया, प्रदेव की क्रिपा हम सब बरूदी